सांस नली तक पहुंच जाता है, जिससे कि फिर बच्चे को सफोकेशन फील होता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। ठीक है, तो ये तरीका जो है आपका बिल्कुल गलत है। हेलो फैमिली, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। फैमिली, आज की इस वीडियो का टॉपिक होने वाला है जैसे कि गर्मियों का मौसम आ गया है और आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि गर्मियों में बच्चों को पाउडर लगा सकते हैं या नहीं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके डाउट क्लियर करने वाली हूँ। उससे पहले आप सभी से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक भी कर लीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का वीडियो। फ्रेंड, जैसे कि डॉक्टर से अगर आप पूछोगे कि बच्चों को पाउडर लगाएं क्या, तो डॉक्टर आपको स्पेशली मना कर देंगे, क्योंकि क्या होता है कि महिलाएं बहुत सी ऐसी गलतियां कर जाती हैं बच्चे को पाउडर लगाते टाइम जो बच्चे के लिए नुकसानदायक हो सकती हैं, बच्चे को दिक्कत पैदा कर सकती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इन्हीं गलतियों के बारे में। तो फ्रेंड, जैसे कि क्या होता है कि जब आप बच्चे को पाउडर लगा रहे हो और बच्चे को जो पाउडर है वो आप डायरेक्ट डब्बे से ही लगा रहे हो, जो पाउडर का डब्बा होता है उसी से आप बच्चे को छिड़क छिड़क के पाउडर लगा रहे हो, तो ये बिल्कुल गलत कर रहे हो आप। इस तरीके से बच्चे को पाउडर नहीं लगाना चाहिए, इसीलिए डॉक्टर आपको मना करते हैं। क्योंकि ऐसे में क्या होता है कि आप छिड़क छिड़क के बच्चे को पाउडर लगाते हो तो बच्चे सांस लेता है तो सांस के जरिए सांस नली तक पहुंच जाता है, जिससे कि फिर बच्चे को सफोकेशन फील होता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। ठीक है, तो ये तरीका जो है आपका बिल्कुल गलत है। आपको डायरेक्ट पाउडर के डब्बे से पाउडर नहीं लगाना चाहिए। ठीक है, दूसरी गलती है जैसे कि आप बच्चे को डायपर पहनाते हो और प्राइवेट पार्ट पर भी पाउडर लगाते हो, तो ऐसा करने से भी बच्चे को दिक्कत हो सकती है, बच्चे का जो सुसु का रास्ता है वो ब्लॉक हो सकता है और परेशानियां बढ़ सकती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि पाउडर फिर लगाएं या ना लगाएं, तो मेरा जवाब है कि आप बच्चे को पाउडर लगा सकते हो, लेकिन उसका एक तरीका आपको पता होना चाहिए, तो वो मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, आपको क्या करना चाहिए, आप बच्चे को पाउडर लगा रहे हो तो पहले अपने हाथों को दूर ले जाकर पाउडर डालिए अपने हाथों पर और दूर से ही हाथों को अच्छे तरीके से रब कीजिए पाउडर से। फिर बच्चे के पास लाके आप इस तरीके से मसाज करते हुए बच्चे को पाउडर लगाइए, चाहे वो आपको फेस पर लगाना हो, बॉडी पर लगाना हो, कैसे भी लगाना हो। प्राइवेट पार्ट के पास नहीं लगाना है आपको। जो बच्चों के थाइस के जॉइंट होते हैं, अगल बगल जो होते हैं पैरों के, वहाँ पे आपको पाउडर लगाना चाहिए। ठीक है, ध्यान दें, प्राइवेट पार्ट पर पाउडर नहीं लगना चाहिए। लेकिन एक बात और, जैसे कि बच्चे को घमौरी है, लाल लाल दाने हो रहे हैं, तो ही आप बच्चे को पाउडर लगाएं। अगर ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं है तो बच्चे को पाउडर लगाने की नीड आपको बिल्कुल नहीं है, मतलब बच्चे को पाउडर लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत आपको नहीं है। रही बात डायपर रैशेस की, तो डायपर रैशेस के लिए आप डायपर रैशेस क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप पाउडर ही लगाओ। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि बच्चे को लाल लाल दाने हो रहे हैं, गर्मियों में घमौरी की समस्या हो गई है, तो बच्चे को आप पाउडर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जैसे मैंने बताया है वैसे ही डायरेक्ट डब्बे से पाउडर बच्चे को ना लगाएं। आप अपने बच्चे के लिए himalaya baby powder चूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा है, बच्चे के लिए सेफ है।
सो, कैसे लगा आपको ये वीडियो? छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप आपको पसंद आई होगी। सो, मिलती हूँ आप सबसे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, बच्चे का भी अच्छे से ध्यान रखिए। बाय बाय, thank you.